नमस्कार साथियों, Vedang Classes के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कल की क्लास आपने देख ली होगी जिसमें हमने मनोविज्ञान का विकास, संप्रदाय, इतिहास, इससे संबंधित कुछ बात कर पाए थे। थोड़ा नेटवर्क इशू था इसलिए प्रॉपर क्लास नहीं हो पाई थी। इस वाली क्लास में हम एमसीक्यूज करेंगे, इसी के साथ में आपको थोड़ा सा डिटेल में कल से, कल जो हमने पढ़ा था उसको थोड़ा सा हम रिवाइज कर लेते हैं। देखिए, यहां से शुरू करते हैं। दर्शन शास्त्र को नियामक विज्ञान कहा जाता है और नियामक विज्ञान कहा जाता है दर्शन शास्त्र को, इसीलिए शिक्षा मनोविज्ञान भी एक नियामक विज्ञान हो जाता है। लेकिन अगर आपको पूछा जाए क्या मनोविज्ञान नियामक विज्ञान है, तो बिल्कुल नहीं है। मनोविज्ञान नियामक विज्ञान नहीं है, ठीक है। मनोविज्ञान में तथ्यों, कारणों का अध्ययन होता है, इसीलिए इसे सकारात्मक तो कहते ही हैं, विधायक मनोविज्ञान भी कहते हैं, धनात्मक मनोविज्ञान भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें तथ्यों और कारणों का आप अध्ययन करेंगे, जो तथ्य आपके सामने आएंगे, जो फैक्ट आपके सामने आएंगे और उन फैक्ट्स के कारण जो आपको दिखाई देंगे उनका आप अध्ययन करोगे, इसीलिए इसे सकारात्मक और विधायी और धनात्मक मनोविज्ञान कहते हैं। अब हम शिक्षा शब्द के बारे में अभिप्राय समझेंगे। शिक्षा शब्द का विभिन्न अर्थ लिए जाते हैं, जैसे सामान्य प्रचलित अर्थ है सीखने सिखाने की प्रक्रिया, लेकिन वास्तविक अर्थ होता है प्रकाशित या परिमार्जित करना, अंतर्निहित शक्तियों को बाहर निकालना। जो अंग्रेजी का शब्द है एजु, धन केयर और सेयर, ये दो शब्द हैं, एजुकेयर और एजु सेयर। तो एजुकेटम से बनता है यह, एजुकेटम से बनेगा, और एजुकेटम में ई प्लस ड्यूको कहते हैं ना, ई प्लस ड्यूको, तो अंतर्निहित शक्तियों को बाहर निकालना ही, परिमार्जित करना ही, प्रकाशित करना ही वास्तविकता में शक्तियां हैं। संकुचित छोटा अर्थ है, विद्यालय में गए, आपने पढ़ा, विद्यालय गए, महाविद्यालय गए, बहुत छोटा अर्थ है, संकुचित है, इसका दायरा बहुत छोटा है। व्यापक अर्थ कहते हैं बहुत बड़ा अर्थ है, पूरे जीवन पर्यंत हम प्रत्येक परिस्थिति में क्या है सीखते हैं, किसी सार्वभौमिक स्थान पर सीखते हैं, हर जगह सीखते हैं। शिक्षा शब्द के अर्थ को स्पष्ट करने के लिए अंग्रेजी का हमने एजुकेशन शब्द लिया, एजुकेशन को एजुकेटम बनाया लैटिन भाषा के, एजुकेटम से ई अंदर से और ड्यूको बाहर की ओर, तो ये एक बन जाता है परफॉर्मा कि ई ड्यूको। तो इसका मतलब होता है कि अंदर से बाहर की ओर शक्तियों को परिमार्जित करना या अंतर अंदर निहित जो पहले से जो है अंदर आपके अंदर, उन शक्तियों को बाहर लाना। तो केयर का मतलब होता है विकसित करना या आगे बढ़ाना, और एजुसेयर का मतलब भी होता है आगे करना या गति देना या धक्का देना या अंदर से बाहर की ओर निकालना।
ठीक है, एक बालक बीज रूप से शक्तियों को शिक्षा के द्वारा बाहर लाया जा सकता है। जो बालक के अंदर जो बीज है उसको वृक्ष बनाया जा सकता है, उसके ज्ञान को वृक्ष बनाया जा सकता है। तो शिक्षा का अगर वास्तविक अभिप्राय आपसे पूछे तो आपको बताना है, न तो व्यवहार का उन्नयन, न व्यवहार परिवर्तन, न सीखने सिखाने की क्रिया, लेकिन ये सभी हैं। लेकिन अगर वास्तविक अभिप्राय पूछे तो यही है, प्रकाशित करने वाली क्रिया है। शिक्षा की कुछ परिभाषाएँ दी। प्लेटो ने कहा कि मनुष्य में शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक परिवर्तन जब होता है, पी एल टी, प्लेटो, ऐसे याद रखो, शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक। प्लेटो ने कहा, अरस्तु ने कहा स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है। जॉन लॉक ने कहा जैसे कृषि, जैसे खाली स्लेट, जैसे मोम, बस उस तरह से ही इन्होंने परिभाषा दी। पेस्टालॉजी ने कहा बालक क्यों, क्योंकि साढ़े तीन वर्षीय पुत्र पर प्रयोग कर रहे थे, बाल मनोविज्ञान का जनक कहेंगे, वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन किया। तो शिक्षा बालक की जन्मजात अभियोग्यताओं को स्वाभाविक रूप से समरस एवं प्रगतिशील विकास करती है। फ्रॉबेल ने कहा शिक्षा बालक की आंतरिक शक्तियों को बाहर लाती है। और गांधी जी कहते हैं कि मेरा अभिप्राय है शिक्षा से मनुष्य का शरीर, मनुष्य की आत्मा और मनुष्य का सर्वांगीण विकास करती है। और विवेकानंद कहते हैं कि बालक की पूर्व निहित जो भी योग्यताएँ हैं उनको अभिव्यक्त करना। कॉलसनी कहते हैं कि कॉल करके बालक के शारीरिक और मानसिक विकास को बुलाना, मतलब शिक्षा बालक के शारीरिक और मानसिक विकास को बढ़ाती है, बढ़ावा देती है या विकास करती है। इस तरह से ये शिक्षा की कुछ परिभाषाएँ हैं। अगर आपसे पूछा जाए किस विद्वान ने शिक्षा की तुलना कृषि से की और बालक की तुलना उस फसल से की, तो ये आपको बताना है जॉन लॉक ने की। इन्होंने कोरी स्लेट कहा मस्तिष्क को। तो शिक्षा मनोविज्ञान विद्वानों के अनुसार अलग-अलग बातें हैं। कॉलसनिक कहते हैं शिक्षा मनोविज्ञान का आरंभ पांचवी सदी में हुआ होगा, पांचवी सदी ईसा पूर्व में हुआ होगा और यूनानी दार्श-, दार्शनिकों के साथ में हुआ होगा। स्किनर कहते हैं कि शिक्षा मनोविज्ञान का आरंभ अरस्तु के अध्ययन से हुआ और अरस्तु शिक्षा मनोविज्ञान के जनक कहे जाते हैं। ये बी एफ स्किनर के अनुसार है। ठीक, रूसो एक प्रकृतिवादी विचारक हैं, इन्होंने कहा बालक को नेचर में छोड़ दो। बहुत से मनोवैज्ञानिक इस विचारधारा को, ये जो विचारधारा है ना, इसी को शिक्षा मनोविज्ञान का जनक मानते हैं कि ये जो प्रकृति में छोड़ने वाली जो विचारधाराएँ हैं, ये सब एक तरह से शिक्षा मनोविज्ञान ही है। तो आपसे सीधा सीधा दो बातें पूछी जाएगी, किसने सबसे पहले मनुष्य को मनुष्य का अध्ययन करना चाहिए ये कहा, और किसने सबसे पहले ये कहा कि बालक को प्रकृति में खुला छोड़ दो, और किसने सबसे पहले ये कहा कि ईश्वर, आत्मा, प्रकृति और मनुष्य ये सब आपस में बंधे हुए हैं। तो तीनों का उत्तर अलग है। मनुष्य को मनुष्य का अध्ययन करना चाहिए ये सुकरात ने कहा। प्रकृति, बालक को प्रकृति में खुला छोड़ दो ये कहा रूसो ने, और ईश्वर, आत्मा, प्रकृति, मनुष्य ये सब बंधे हुए हैं ये कहते हैं प्लेटो। तो तीन थोड़ा थोड़ा सा अंतर है। मनुष्य मनुष्य का अध्ययन करना, प्रकृति में खुला छोड़ने, खुला छोड़ देना, ईश्वर, प्रकृति, मनुष्य, आत्मा ये सब एक दूसरे से बंधे हुए हैं। तो तीन चार चीजें बन जाती हैं यहां से। एडवर्ड ली थॉर्नडाइक कहते हैं कि सबसे पहले सीखने के नियम दिए, तीन मुख्य पांच गौण, जिन पर मनोविज्ञान के नियमों सिद्धांतों का प्रभाव था। अतः थॉर्नडाइक को प्रथम शैक्षिक मनोविज्ञानी कहा जाता है। ठीक है, जॉन डीवी ने अमेरिका में शिकागो में 1975 में मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला स्थापित की। शिक्षा मनोविज्ञान की परिभाषाएं हमने जितनी देखी है वो काफी है। शिक्षा मनोविज्ञान का इतिहास ज्यादा बड़ा नहीं है। जनक थॉर्नडाइक, थॉर्नडाइक प्रकृतिवादी विचारक, थॉर्नडाइक पर प्रकृतिवादी विचारक रूसो का प्रभाव था और उनकी पुस्तक थी इमाइल। इमाइल में कहा है बालक एक पुस्तक के समान है, बालक एक पुस्तक के समान है, बालक को प्रकृति में खुला छोड़ दो, बालक को घर के बाहर की शिक्षा और बालिका को घर के अंदर की शिक्षा देनी चाहिए। ये तीनों बातें किसने कही? रूसो ने कही। रूसो नेचर पर ज्यादा बल देते थे, वो कहते थे नेचर में खुला छोड़ दो, बालिका को घर के अंदर की शिक्षा तो देनी ही है, बाहर की भी देनी है, बालक को बाहर की शिक्षा तो देनी ही है, अंदर की भी शिक्षा देनी है। घर के अंदर कैसे रहना है, क्या बनाना है, क्या खाना है, वो सारी शिक्षाएं जो हम जीवन यापन करते हैं वो सब, और इसी तरह से बालिका को भी। इमाइल इनकी पुस्तक है। इसी पुस्तक में रूसो ने लिखा था बालिका को चार दीवारी के अंदर की, जबकि बालक को बाह्य सामाजिक वातावरण की शिक्षा से जोड़ना चाहिए। ऐसा नहीं केवल बांध देना चाहिए, केवल जोड़ देना चाहिए ताकि वो अपना विकास कर सके। इसी पुस्तक से विचार प्राप्त होते हैं कि प्रारंभिक शिक्षा में तो बालक बालिकाएं साथ पढ़ते हैं एट्थ क्लास तक, उसके बाद नाइन टू ट्वेल्थ तक बालक बालिकाएं उच्च माध्यमिक शिक्षा से अलग-अलग पढ़ते हैं और ग्रेजुएशन में फिर से वह स्नातक स्तर पर शिक्षा साथ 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 में दी जाती है।
शिक्षा मनोविज्ञान के माध्यम से शिक्षण प्रशिक्षणों की शुरुआत हुई 1900 में अमेरिका से, 1911 में विधिवत रूप से, 1916 में भारत में शिक्षण प्रशिक्षण पाठ्यक्रम टीचर ट्रेनिंग शुरू कर दी गई, मतलब डाल दिया गया सिलेबस में 1916 में डॉक्टर उमा चौधरी और एस एन सेन गुप्त के प्रयासों से। तो सबसे पहले टीचर ट्रेनिंग शुरुआत होती है जॉन डीवी के प्रयासों से अमेरिका में। उसके बाद भारत में शिक्षण प्रशिक्षण की शुरुआत 1920, भारत में 1920 में टीचर ट्रेनिंग शुरू हुई और भारत में पाठ्यक्रम में इसे शामिल किया गया 1916 में। फिर मनोविज्ञान के कुछ संप्रदाय बनते हैं, जैसे संरचनात्मक मॉडल, संरचना निर्मितवाद और निर्माणवाद। विलियम वुंड और टिचनर का नाम इसमें साथ में आता है, वैसे टिचनर का नाम लिया जाता है। प्रकार्यवाद अलग है और प्रयोगात्मक अलग है। प्रायोगिक, आप कहते हैं ना प्रायोगिक संप्रदाय के जनक कौन है, आप कह, मैं कहता हूं कि विलियम वुंड है प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के जनक। अब यहां कहा गया है संप्रदाय, तो स्कूल ऑफ, ये स्कूल है, एक संप्रदाय है, उसके जनक तो विलियम जेम्स ही कहलाएंगे। लेकिन आपसे पूछा जाए प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के जनक कौन है तो विलियम वुंड बताना है। व्यवहारवाद वॉटसन है। संज्ञान, अगर आप में ज्ञान नहीं है संपूर्ण चीजें देखने का तो कैसे गेस्टाल्ट बनेगा, तो मैक्स वर्दीमर है। मनोविश्लेषण सिगमंड फ्रायड है। मानवतावाद एक आशा बनी रहती है, इसके बाद ये करेंगे, उसके बाद ये मिलेगा, उसके बाद ये करना है, और उसके बाद अंत में एक, अंत में क्या करना है, एक स्माइल, यानी कहते हैं ना कि आत्मानुभूति, मतलब परमानंद वाली बात। तो मानवतावाद, आशावाद और needs, need physical needs, security है, उसके बाद सम्मान मिलना चाहिए, परिवार बढ़ना चाहिए, सुरक्षा होनी चाहिए, ये सारी चीजें अब्राहम मैस्लो ने दिया ये। और इसी तरह से अब्राहम मैस्लो के साथ में प्रेरकीयवाद, प्रेरकीयवाद प्रेरित करते हैं आपको, मूल प्रवृत्तियां, संवेग आपको प्रेरित करते हैं, तो इसीलिए इसे कहा गया प्रेरकीयवाद या मूल प्रवृत्ति का संप्रदाय। ये विलियम मैकडूगल इसके संप्रदाय के जनक कहे जाते हैं। अब हम बात करते हैं संज्ञानवाद। संज्ञानवाद, गेस्टाल्टवाद, समग्रवाद, पूर्णावाद या संपूर्णवाद या पूर्णवाद, इतने सारे नाम हैं। जर्मनी के रहने वाले मैक्स वर्दीमर। गेस्टाल्ट शब्द जर्मन भाषा का है जिसका अर्थ होता है समग्र। इस संप्रदाय के अनुसार मनोविज्ञान व्यवहार और चेतना दोनों का विज्ञान है। यह संप्रदाय पूर्ण से अंश की ओर काम करता है। इस संप्रदाय ने व्यवहारवाद संप्रदाय का विरोध किया। यह कहता है व्यवहारवाद संप्रदाय का विरोध करता है। यह बिहेवियर कुछ नहीं है, यह कहता है सब कुछ है जो समग्र है, जो हमने देखा व्यवहारवाद कहता है कि मानव हो या पशु हो, सभी व्यवहार करेंगे, चाहे बिल्ली हो चाहे मनुष्य हो, वो वैसा ही व्यवहार करेंगे जैसा करना चाहिए। लेकिन ये कहते हैं कि मानव व्यवहार कर सकता है, पशु पक्षी वैसा व्यवहार करें ऐसा संभव नहीं है। ये मानव को यंत्रवत मानते हैं, बिल्ली को बांध दिया, कुत्ते को बांध दिया। उद्दीपक अनुक्रिया, स्किनर भी यही कहते हैं, उद्दीपक अनुक्रिया, वातावरण कैसा, पुनर्बलन हल्का, ये सब कहते हैं कौन? व्यवहारवादी। लेकिन गेस्टाल्टवादी कहते हैं कि मानव कोई यंत्र नहीं है, उसमें एक सूझ होती है, एक समझ होती है, एक बुद्धि होती है, जो काम करती है समस्या का समाधान करने में अकस्मात, वो सूझ ही है। इसलिए बुद्धि के बारे में बताया कि बुद्धि होती है, उसका संज्ञान भी है, उसकी समझ भी है, उसकी सूझ, उसका समस्या समाधान, ये सब है। ठीक, तो ये संप्रदाय आपको इस तरह से याद रखना है। दूसरा संप्रदाय आगे बनता है मानवतावाद या आशावाद। बहुत इजी है, इसके बारे में पता ही है आपको कि पहले शारीरिक, फिर सुरक्षा, फिर समाज, समाज भी चाहिए, फिर समाज में सम्मान भी चाहिए और अंत में आत्मसिद्धि। मनोविश्लेषणवाद सिगमंड फ्रायड का है। इन्होंने कहा नैदानिक परिस्थितियों में इन्होंने चिकित्सा शास्त्र से इसकी उत्पत्ति मानी जाती है, नैदानिक परिस्थितियों में इन्होंने ये किया और इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं मनोविश्लेषणवाद, the ego in id, id, अचेतन मन या अनकॉन्शियस माइंड। मन के तीन प्रकार बताए, चेतन, अर्धचेतन, अचेतन। व्यक्तित्व के तीन प्रकार बताए, इड, ईगो, सुपर ईगो। तीन अंग बताए, इड, ईगो, सुपर ईगो। उसके बाद अचेतन मन की बात करें, आनंदी होता है, सुखवादी है, तार्क, तर्क करता है विद्यार्थियों के। हालांकि तार्किक मन ऐसा कहा जाता है कि तर्क करता है, ये तार्किक मन तो है लेकिन वैसा तर्क नहीं करता है, ये सुख वाला तर्क करता है कि नहीं मुझे मिलना चाहिए। ये दो तरह के तर्क होते हैं, एक तार्किक हो लेकिन वास्तविक हो, एक तार्किक हो लेकिन वास्तविक हो। तो वास्तविक तार जो करेगा ना वो करेगा चेतन वाला। तो ये विद्यार्थियों के लिए बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है अचेतन मन। छोटे-छोटे बच्चों में प्रधान होता है क्योंकि वह अपना अचेतन मन की सारी चीजें बाहर प्रकट करते ही हैं। चेतन मन उनमें बहुत कम प्रभावशाली रहता है, लेकिन चेतन मन नैतिकता है, आदर्श की बात करता है, सामाजिक होता है, यथार्थ होता है, जो सामने दिखाई देगा वो चेतन है। समाजीकरण करेगा, नैतिकता का भंडार है, सामने तो बहुत अच्छा अच्छा दिखाएगा लेकिन अंदर वास्तविकता में कुछ और ही चाहता है, आदर्शों का भंडार है। और अर्धचेतन न तो इधर न इधर, ये तो पेंडुलम की तरह बन चुका है, ये अर्धचेतन है, ये अचेतन है और ये चेतन मन है।
ठीक, अचानक भूल जाना, फिर कभी याद आ जाना। फिर हम बात करते हैं आगे इड, ईगो, सुपर ईगो। इच्छाओं का भंडार है, अनैतिक तरीके से संतुष्टि चाहता है, आक्रामक है। लेकिन जो वास्तविक है ना अहम, वो व्यक्ति को बचाने का कार्य करता है, न इधर जाने देता न इधर जाने देता। व्यक्तित्व का घनिष्ठ मित्र कहलाता है। सुपर ईगो पर, परा अहम कहते हैं इसे। आध्यात्मिकता की ओर ले जाता है, अच्छे कार्यों की ओर भी प्रेरित करता है। छात्र व्यवहार के अध्ययन की कई विधियाँ होती है, या तो आप उसे अवलोकन विधि से या निरीक्षण विधि से। कहते हैं ना कि जैसे आपने उसके ईमानदारी का टेस्ट करना है तो आप क्या उसे कोई काम देंगे? नहीं, आप उसको एक कंडीशन क्रिएट करेंगे, एक स्थिति क्रिएट करेंगे और स्थिति परख परीक्षण से आप पता चलाएँगे, पता लगाएँगे निरीक्षण करके या देख करके या अवलोकन करके कि बच्चा कैसा है, या अगर किसी की गति जाननी हो खेलने में तो आप अवलोकन करेंगे। साक्षात्कार ये भी अवलोकन का ही भाग है। प्रश्नावली ये पूछे जा, पूछी जाती है, इसमें बालक खुद तो इन्वॉल्व होता ही है लेकिन साथ में शिक्षक को भी इन्वॉल्व होना पड़ता है। मनोवैज्ञानिक विधियाँ कई सारी है, टीएटी है, सीएटी है, व्यक्तित्व वाली भी सारी इसमें आती है, बुद्धि वाली भी आती है, और प्रयोग करके भी हम बच्चे के अध्ययन, बच्चे के व्यवहार का अध्ययन करते हैं। छात्र के व्यवहार को समझने का मूल समीकरण दिया है आर बराबर एफ एस ओ। आर का मतलब होता है जो हमने अनुक्रिया की, जो रेस्पॉन्स दिया, जो व्यवहार हुआ। लेकिन व्यवहार कब होगा, बालक व्यवहार कब करेगा? जब आप उसे स्टिमुलस दोगे और जीव वर्क करेगा, तो दोनों पास पास होने चाहिए। अगर उद्दीपक पास में नहीं है जीव के तो वो क्यों क्रिया करेगा? उद्दीपक तो है अमेरिका में और जीव है भारत में। अब करके बताओ, यानी दोनों में निकटता होनी चाहिए, तो इसीलिए एस ओ एक साथ रखे हैं हमने। ठीक है, व्यवहार तब पैदा होता है जब उत्तेजना जीव मिलकर काम करते हैं। फंक्शन जब होगा ना दोनों में, तभी ये रेस्पॉन्स निकलेगा। आगे बात करें हम अवलोकन विधि की या निरीक्षण विधि की। जब व्यवहार का अध्ययन छात्र को देखकर किया जाए, यह भी दो प्रकार का होता है। सहभागी, या तो आप उसमें इन्वॉल्व हो जाओ, या असहभागी, या आपको इन्वॉल्व होने की जरूरत नहीं है। जैसे जब शिक्षक दूर खड़े होकर के छात्रों का व्यवहार को अवलोकन करे तो इसे कहते हैं असहभागी अवलोकन। इस विधि की सबसे बड़ी समस्या यह है कि व्यवहार का अनुमान लगा सकते हैं, वास्तविक कारण का पता नहीं लगा सकते, क्योंकि हम दूर खड़े रहते हैं। मान लीजिए ये टीचर यहां खड़ा हुआ है, अब ये देख रहा है, किसको देख रहा है? यहां बच्चों को देख रहा है, बच्चे खेल रहे हैं यहां पे।
अब दूर से खड़े रह करके पता नहीं लगा सकते कि वो क्या कह रहा है, उसका व्यवहार आक्रामक है या कैसा है, वो खेलने में कैसा है, केवल देख सकते हैं, अंदाजा लगा सकते हैं। लेकिन जब सहभागी, जब हम उनके साथ में उनका ही कार्य उनके साथ में मिलकर के करेंगे, जैसे खेलना हो गया, किसी कार्य में आ, कोई काम हो गया, तो इसमें क्या होगा, सहभागी में समूह का सदस्य बनना पड़ता है शिक्षक को और उनके बीच में रहते हुए उनकी स्टडी की जाती है। यही कहलाता है सहभागी और असहभागी अवलोकन। छोटी कक्षा के विद्यार्थियों के व्यवहार का अध्ययन अवलोकन विधि से किया जाना अच्छा रहता है और श्रेष्ठ भी माना जाता है। छोटे बच्चों का अध्ययन करना है। एक होती है साक्षात्कार विधि, ये परिभाषा छोड़ दो। साक्षात्कार लेने की तीन विधियां होती है। एक विधि होती है संरचित साक्षात्कार, यानी आपने पहले रचना कर ली, जो प्रश्न पूछने वाले थे हम उन प्रश्नों को पहले से ही बना लिया, रचना कर ली, संरचित, साथ में रचना करके ले गए एग्जाम हॉल में और बच्चों से पूछने लगे। इसी को कहते हैं संरचित साक्षात्कार। इसका सबसे बड़ा लाभ यह है कि इसमें वस्तुनिष्ठता बनी रहती है, ऑब्जेक्टिविटी बनी रहती है। असंरचित साक्षात्कार मतलब यहां संरचित नहीं है। साक्षात्कार में शिक्षक प्रश्न पूछने के लिए पूरी तरह स्वतंत्र होता है, कभी भी कैसे भी प्रश्न पूछ सकता है। इसका सबसे बड़ा लाभ यह है कि अगर छात्र प्रश्नों का उत्तर निजी कारणों से ना देना चाहे तब भी घुमा फिरा करके उससे प्रश्न उत्तर निकलवाए जा सकते हैं, और इससे वास्तविकता का पता लगता है कि और गहराई का भी पता लगता है कि कितनी गहराई है व्यक्तित्व में, और इसे कहते हैं गहराई साक्षात्कार। तो जब आप बना करके नहीं ले गए क्वेश्चंस, तो आप अपने मर्जी से पूछोगे और आपको लगता है मुझे ये प्रश्न का उत्तर निकलवाना है, तो आप और कोई प्रश्न भी पूछ सकते हो जो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड नहीं है। तो संरचित में तो आप सिलेबस के अकॉर्डिंग बना के जाओगे, इसके अलावा नहीं पूछोगे, लेकिन असंरचित आप स्वतंत्र हो, आपकी इच्छा हो जैसे पूछो। और एक होता है अर्ध संरचित। अर्ध का मतलब जिसमें साक्षात्कार में कुछ क्षेत्रों का निर्धारण कर लिया जाए, जैसे मैं कृषि से संबंधित प्रश्न पूछूंगा, जैसे मैं उद्योग से संबंधित प्रश्न पूछूंगा, जैसे मैं शिक्षा से संबंधित प्रश्न पूछूंगा, तो ये क्षेत्र हो गए। इसके अलावा इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं पूछेंगे, पूछेंगे स्वतंत्र रहेंगे, लेकिन इस सिलेबस, इस विषय से हटके कोई प्रश्न नहीं पूछेंगे। तो इसे कहते हैं अर्ध संरचित। व्यक्तित्व मापन के लिए असंरचित साक्षात्कार सबसे श्रेष्ठ है, क्योंकि इसमें ही पता लगता है। मान लीजिए वो बनावटी तौर पे कोई उत्तर दे रहा है, तो आप कोई ऐसा प्रश्न भी करोगे जिससे उसे लगेगा और फिर वो अपनी अंदर नहीं, अंतर्निहित जो अचेतन मन में उत्तर है वो निकालेगा।
तो जो साक्षात्कार आमने सामने बैठ करके लिया जाए वह सबसे श्रेष्ठ होता है, क्योंकि उसमें दो प्रकार की सूचनाएँ मिलती है कि वह क्या कह रहा है और उसका क्या हाव भाव है। तो शब्द तो पता लगते ही हैं, अशब्द अशाब्दिक भी सूचना मिलती है। शाब्दिक वह व्यवहार जिसमें पता लगता है हमें कि शाब्दिक व्यवहार की पृष्ठभूमि को ध्यान में रखकर करनी चाहिए। कहते हैं ना कि अगर किसी का शाब्दिक व्यवहार है उसकी व्याख्या है ना, पृष्ठभूमि को देखो। पृष्ठभूमि मतलब उसका बैकग्राउंड देखो। ऐसा नहीं कि जो उत्तर दिया उसका बैकग्राउंड देखे बिना ही हमने उसका व्यवहार या फिर उसको अवलोकन कर दिया, क्योंकि शरीर की भाषा व्याख्या अलग-अलग होती है। जैसे मान लीजिए किसी ने कहा कि भोजन कर लिया, तो एक ने तो गर्दन हिला दी हाँ, एक ने कह दिया हाँ, एक की भाषा है नहीं, लेकिन अमेरिका में इसे समझा जाता है यस। मतलब मैं कहना चाह रहा हूं कि किसी क्षेत्र विशेष में उस शब्द को हाँ, ना, नहीं इत्यादि में बोला जाता है, तो फिर आप उसकी पृष्ठभूमि देखोगे कि ये किस क्षेत्र से है, इसकी भाषा में इसे क्या कहा जाता है, ये जो कहता है हमारे लिए अलग उसका मतलब है और उसके लिए अलग मतलब है। कुल मिला के आप इसे ऐसे समझें कि शाब्दिक व्यवहार, मान लीजिए किसी ने कहा तुम आ गए, ठीक है, ये कहा। अब एक ने तो कहा तुम आ गए और एक ने इस लहजे से किया, लहजे से कहा तुम आ गए। इसका मतलब ये यहां तो कहना चाह रहा है तुम आ गए, हाँ तुम आ गए, और यहां पूछना चाह रहा है क्या तुम आ गए। तो उसका जो पृष्ठभूमि है वो समझो कि किस उपलक्ष्य में, किस पृष्ठभूमि में, किस विषय वस्तु के लिए वो शब्द प्रयोग किए गए हैं। तो बस ये साक्षात्कार में ये चीजें ध्यान रखनी होती है। जैसे पुलिस के सामने चोर नजरें नीची कर लेता है, क्या दुल्हन नजरें नीची करती है तो घर में जब क्या वो चोर है? नहीं। तो इसका मतलब उसकी पृष्ठभूमि देखो, उसका बैकग्राउंड देखो कि वहां पे सीन कौन सा है, वहां पर्दा कौन सा है, वहां पे सीन कौन सा क्रिएट किया गया है। इसका मतलब होता है कि जब हम साक्षात्कार कर रहे होते हैं और जब वहां पर अशाब्दिक व्यवहार की व्याख्या करनी होती है, अशाब्दिक, शाब्दिक नहीं अशाब्दिक, तो ऐसी स्थिति में हमें देखना होता है कि वहां का माहौल कैसा है, किस चीज के लिए व्यवहार, वो व्यवहार किया गया है। अंतिम बात करें प्रश्नावली की, इस विधि का सबसे पहले प्रयोग तो वुडवर्थ ने किया। जन्मदाता प्रश्नावली विधि के जन्मदाता वुडवर्थ को माना जाता है। इस विधि में प्रश्नों का निर्माण करने के पश्चात उन्हें प्रिंट करते हैं, छात्रों को देते हैं, छात्र उन्हें पढ़ते हैं, उनका उत्तर लिखते हैं। यही हो गया आपका प्रश्नावली। प्रश्नावली दो तरह की होती है, एक बंद प्रश्नावली, एक खुली प्रश्नावली। बंद में उत्तर विकल्प में जो दिए हैं वही आंसर लगाने पड़ेंगे, लेकिन खुले में छात्र को अपनी भाषा में उत्तर लिखना होता है। प्रश्नों का निर्माण करने में कुछ सावधानियाँ ज़रूर रखें। प्रश्नों की भाषा आसान हो ताकि छात्र उनका अर्थ समझ सके। प्रश्न अधिक लंबे नहीं होने चाहिए क्योंकि मानव की स्मृति सीमित होती है। मान लीजिए आपने पाँच लाइन का प्रश्न बना दिया, वो एक लाइन पढ़ने लगा, दूसरी लाइन पढ़ने लगा, तीसरी पढ़ने लगा, पहली भूल गया, चौथी पढ़ी, दूसरी भूल गया, तीसरी भूल गया। अब फिर एक से पढ़ेगा तो दस मिनट तो वो एक प्रश्न को पढ़ने में लगाएगा तो उत्तर कब देगा? और प्रश्नों में विशेषज्ञ त्रुटि नहीं होनी चाहिए, वो जो बनने चाहिए ना वो विशेषज्ञ होने चाहिए, ऐसा नहीं है उसमें गलतियाँ नहीं होनी चाहिए प्रश्नों में। विशेषज्ञ त्रुटि का अर्थ होता है शिक्षक प्रश्न यह मानकर पूछे कि छात्र उस क्षेत्र का विशेषज्ञ है, किंतु ऐसा नहीं हो, इसे कहते हैं विशेषज्ञ त्रुटि। जैसे मैं मैं अपनी नॉलेज के अकॉर्डिंग अगर क्वेश्चन बना दूँ और आप उसका उत्तर ना दे पाओ तो इसे कहते हैं विशेषज्ञ की त्रुटि। लेकिन अगर मैं ये सोचूं कि आप छठी क्लास में और आपका दायरा इतना ही है तो मैं उस अनुसार ही प्रश्न पूछूँ, ये यहाँ विशेषज्ञ त्रुटि नहीं मानी जाती। जैसे आपका जो रीट का जो एग्ज़ाम है वो आपके सिक्स से टेंथ के अकॉर्डिंग क्वेश्चन आएँगे। अब आप पढ़ने बैठो ग्रेजुएशन लेवल, पोस्ट ग्रेजुएशन का, तो वो काम नहीं चलेगा क्योंकि आपके प्रश्न वहीं से आने हैं। प्रश्नों के निर्माण के पश्चात उन्हें क्रम में लगाना होता है। क्रम में लगाने की विधि को फनल विधि कहते हैं। फनल को मतलब होते हैं कूपी। याद होगा आपको, किसी भी विभाग में जाना, वहाँ एक ऐसा लगा रहता है जिसमें एक कील होती है ऐसा, तो उसमें जो भी कागज आते हैं वो उसमें डालते चले जाते हैं, मतलब उसमें पिरो देते हैं इसमें, तो वो नीचे जाते जाते चले जाते हैं और कागज ऐसे इकट्ठी ढेरी लग जाती है। फिर वो देखते हैं साल में एक बार उन्हें डाल देते हैं फाइल में, फिर टेबल पर फिर वही खाली और उसमें कूपी में डालते चले जाते हैं। तो इसको कहते हैं, इसको कहते हैं फनल, मतलब उनको निश्चित क्रम में लगाना, प्रारंभ में आसान और फिर धीरे धीरे कठिन, ये कहता है फनल या कूपी। कुछ मनोवैज्ञानिक परीक्षण होते हैं। मनोवैज्ञानिक परीक्षण शब्द का सबसे पहले प्रयोग तो कैटल ने किया। कैटल का तरल व ठोस मोज़ेक का सिद्धांत आपको पता ही होगा। यह परीक्षण व्यक्तिगत भिन्नता के आधार पर किया जाता है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस के आधार पर किया जाता है। कौन सा? मनोवैज्ञानिक परीक्षण। मनोवैज्ञानिक परीक्षण का आधार है व्यक्तिगत भिन्नता। एक मनोवैज्ञानिक परीक्षण आवश्यक रूप से व्यवहार के प्रतिदर्श, वस्तुनिष्ठ और मानकीकृत मापन है। यानी जब एक मनोवैज्ञानिक परीक्षण किया जाता है तो इसमें व्यवहार का प्रतिदर्श का वस्तुनिष्ठ और मानकीकृत मापन है, ऐसा कहा जाता है। यानी एक तो मनोवैज्ञानिक परीक्षण मानकीकृत होते हैं, बिल्कुल हैं, ये ऑब्जेक्टिव होते हैं, ये भी पता, ऑब्जेक्टिव मतलब वस्तुनिष्ठ मतलब ऑब्जेक्टिव, यानी कि एक प्रश्न का एक उत्तर, ठीक है।
एक प्रश्न का एक उत्तर मैं कहूँ कि एक व्यक्ति का अगर अवलोकन किया उसके व्यवहार का, तो उसी का व्यवहार उसी पर अप्लाई करना है, वैसा का वैसा ही दूसरा करे तो ऐसा नहीं सोचना है कि वो जैसा कारण उसका था इस कारण से वो व्यवहार कर रहा था तो ये भी उसी का परिणाम हो सकता है, ऐसा नहीं है। फिर मानकीकृत प्रश्न तीन चीजें जरूरी होती है, एक तो विश्वसनीय हो, वैध हो और उसमें मानक अंक भी होने चाहिए। नेक्स्ट हम बात करें, मानकीकरण का अर्थ होता है परीक्षण की तीन विशेषताओं का निर्धारण। एक तो विश्वसनीयता, जिसके लिए परीक्षण बनाया गया हो, अगर वो परीक्षण मतलब जिस एक परीक्षण छात्रों के एक समूह को दो बार आकलन करने पर भी समान अंक दिए जाते हैं तो वो कहलाती है विश्वसनीयता। वैधता, जिसके लिए परीक्षण बना हो वो उद्देश्य पूरे हो जाएं, और मानक अंक वह अंक जिसमें छात्र प्राप्त अंकों की तुलना में व्याख्या कर सकें कि इस बालक के 20 अंक आए मतलब यह सामान्य बुद्धि का है, और इस बालक के 40 अंक आए तो यह असामान्य बुद्धि का है, या इसके 80 अंक आए तो यह अति प्रखर बुद्धि का है, इस तरह से। अगली बात करें हम वस्तुनिष्ठ। एक परीक्षण को वस्तुनिष्ठ इसीलिए कहते हैं क्योंकि इनमें निर्देश, विधि, अंक, प्रणाली, व्याख्या पहले से ही सुनिश्चित होती है, इसीलिए इन्हें कहते हैं वस्तुनिष्ठ। क्यों कहते हैं? क्यों? क्योंकि इसमें आप निर्देश भी देंगे, इसमें विधि का भी प्रयोग किया गया है, इसमें अंक, प्रणाली, व्याख्या पहले से डिसाइडेड है, वस्तुनिष्ठ है, बदलेगा नहीं। आज पेपर बन गया, उनके अंक समान रहेंगे, उनकी व्याख्या समान रहेगी, सब कुछ समान रहेगा। प्रतिदर्श, प्रतिदर्श को हम कहते हैं जनसंख्या का समग्र, पूरा या संपूर्ण, इसको कहते हैं प्रतिदर्श। उस जनसंख्या का जो भाग परीक्षण के लिए लिया जाए वो कहलाता है प्रतिदर्श या सैंपल। कहते हैं ना आप आदर्श, आदर्श रूप में चेक कर लेना, तो सैंपल चेक कर लो आप। तो एक मनोवैज्ञानिक परीक्षण में जो प्रश्न होते हैं ना, वो उस व्यवहार का प्रतिदर्श कहलाता है। जैसे चावल के एक दाने को देख करके सैंपल के तौर पे जांच लेना और पता लगाना। अंतिम हम बात करें, अंतिम इसमें क्या है, और मेरे ख्याल से अब बस इतना ही है। प्रयोग की बात कर लेते हैं। मनोविज्ञान की पहली प्रयोगशाला 1879 में लिप्जिंग शहर विलियम वुंट द्वारा नियंत्रित अवस्था में अध्ययन, नियंत्रित अवस्था में किया गया अध्ययन प्रयोग कहलाता है। नियंत्रण अध्ययन करना अवलोकन है, यानी कि आप अगर अवलोकन कर रहे हैं, नियंत्रण कर, नियंत्रण अध्ययन कर रहे हैं, और नियंत्रित अध्ययन करना प्रयोग है।
नियंत्रण अध्ययन करना अवलोकन है, नियंत्रित अध्ययन करना प्रयोग है। जब एक प्रयोग करते हैं तो उसमें तीन प्रकार के चर होते हैं। किसी भी टेस्ट लैब में जाएं आप तो तीन प्रकार के चर होंगे। एक स्वतंत्र होगा जिसमें आप खुद होंगे, एक आश्रित होगा जो प्रयोग आप कर रहे होंगे, एक बाह्य चर होगा जो आपके आसपास की चीजें आपको डिस्टर्ब करेगी, जैसे पंखा हो गया, बाहर गाड़ियां चल रही है, ये सब। स्वतंत्र चर जिसमें शिक्षक आवश्यकता के अनुसार परिवर्तन कर सके स्वयं होगा, जैसे पंखे का रेगुलेटर कम ज्यादा कर देना, रेगुलेट कर देना उसे, ये कहलाता है स्वतंत्र चर, मतलब आप इसे बदल सकते हैं। लेकिन आश्रित स्वतंत्र चर के परिवर्तन से जो बदल जाए, जैसे रेगुलेटर चेंज करने पर पंखे की गति बदल जाना। और एक होता है बाह्य चर जो आश्रित चर और स्वतंत्र चर के अतिरिक्त कार्य करते हैं, जैसे बाहर का शोर, आप इसे ना तो बंद कर सकते, न इसे रिमोट से ऑफ कर सकते, न रिमोट से इसे ऑन कर सकते, आपके हाथ में नहीं है। आपकी रुचि, आप इसे ऑन और ऑफ तो कर ही नहीं सकते। आईक्यू, आईक्यू लेवल जो है वो रहेगा। अच्छा, किसका प्रभाव, जिसका प्रभाव देखना हो वो स्वतंत्र चर है। अगर आपको किसी का प्रभाव देखना है किसी चीज का तो वो तो है स्वतंत्र चर, लेकिन अगर, अगर जिस पर प्रभाव देखना है वो आश्रित चर है। किस पर प्रभाव पड़ा तो वह आश्रित है, किसका प्रभाव पड़ेगा तो वह स्वतंत्र है। जैसे किसका प्रभाव पड़ेगा किस पर, तो रेगुलेटर का प्रभाव पड़ेगा पंखे पर, तो किसका मतलब जिसका प्रभाव देखना हो, जिस पर प्रभाव देखना हो, दोनों चीजें हो गई, स्वतंत्र और आश्रित। चलिए दोस्तों, तो अब हम एमसीक्यूज कर लेते हैं, कुछ महत्वपूर्ण 10 से 15 प्रश्न करेंगे। चलिए, तो आप लोगों को वीडियो को रोक लेना है, उसके बाद आंसर समझना है इसका, उसके बाद ही आगे बढ़ाना है। ऐसा नहीं मैं बताते जाऊंगा तो आप करते जाएंगे। शिक्षा मनोविज्ञान की वह शाखा जिसमें सीखने की प्रक्रिया का अध्ययन करती है, जिसमें सीखने तथा ये कुछ यहाँ पे एक शब्द मिस है, तो सीखने सिखाने की प्रक्रिया का अध्ययन करती है। वैसे तो ये होना चाहिए था, सीखने तथा सिखाने की प्रक्रिया का अध्ययन करते हैं, ऐसा है ये। तो शिक्षा मनोविज्ञान की वह शाखा जिसमें सीखने सिखाने की प्रक्रिया का अध्ययन किया जाता है वो कहा गया है स्किनर के द्वारा। इसकी और नर, ठीक है, तो सीखना, इसकी सीखना, नर सिखाना, ठीक है ना। तो सीखने सिखाने की प्रक्रिया का अध्ययन किया जाता है, वही है शिक्षा मनोविज्ञान। दूसरा प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? मानवतावाद मैकडूगल बिल्कुल गलत, यहां तो मैस्लो होना चाहिए था। प्रेरकीय मैकडूगल सही है। संज्ञान जीन पियाजे बिल्कुल करेक्ट है, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत जीन पियाजे का है। गेस्टाल्ट वर्दीमर ठीक है। तो यहां ये असत्य कथन है और यही युग्म सही नहीं होने के कारण ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षक की सहायता करता है क्या स्वयं को जानने में, छात्रों को जानने में, कक्षा की समस्याओं को जानने में या उपरोक्त सभी। जब आप शिक्षा मनोविज्ञान पढ़ेंगे ना तो आपको पता चलेगा एजुकेशन साइकोलॉजी से कि आपको कैसे पढ़ाना है और आप क्या हैं। आप स्वयं को जानेंगे, आप छात्रों को जानेंगे और छात्र को पढ़ाने में जो समस्याएं आती है कक्षा में वो सब आपको पता चलेगी, यानी कि उपरोक्त सभी यहाँ करेक्ट आंसर है। कौन से सिद्धांत के आधार पर पाठ्यक्रम की विषय वस्तु होती है? तो एक ही ऑप्शन है, पाठ्यक्रम की विषय वस्तु। अगर आपका सिलेबस जो है ना, वो सिलेबस आपकी पाठ्य की विषय वस्तु, मान लीजिए आपने कक्षा छह पढ़ी, अगर आपको कक्षा छह पढ़ के सात पढ़ने का अगर आपको मन नहीं करे या चैप्टर छह पढ़ के सात का पढ़ने का मन नहीं करे तो बेकार है वो। इसका मतलब वहां पुनर्बलन का सिद्धांत लगाया जाता है, इसे कहते हैं पाठ्यक्रम की विषय वस्तु का सिद्धांत है ये। सिलेबस ऐसे ही होता है कि आपको मोटिवेशन मिले, छठी कक्षा पढ़ के सातवीं कक्षा को पढ़ने का मन करे, ऐसा नहीं है सात छठी पढ़ी बोर हो गए, कभी पढ़ने का मन नहीं किया। हाँ, ये जरूर है कि कंप्लीट सिलेबस जो बनाया जाता है वो सिलेबस इकाई विधि के आधार पे बनाया जाता है, समग्र के आधार पे बनाया जाता है, वो बात अलग है। निम्न में से कौन एक गेस्टाल्टवादी नहीं है? Kohler, Lewin, Woodworth, Allport. Allport नहीं है, कर्ट लेविन, सॉरी आलपोर्ट भी है, वुडवर्थ नहीं है, कर्ट लेविन भी है, पहले ये इनके साथ में ही थे, वुडवर्थ नहीं है गेस्टाल्टवादी, जबकि आलपोर्ट, लेविन और कोहलर इनका नाम तो साथ में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोविज्ञान में शिक्षण अधिगम क्षेत्र में नियम किसके द्वारा दिए जाए, दिए गए, दिए गए? तो कहते हैं ना कि अधिगम के क्षेत्र में नियम, तो नियम की बात कौन करता है? तीन, तीन पांच करने का काम किया है थॉर्नडाइक महोदय ने। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? वॉटसन व्यवहारवाद, जॉन डीवी संरचनावाद, जीन पियाजे संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, वर्दीमन गेस्टाल्टवाद। जो संरचनावाद है ना, संरचनात्मक मॉडल इनका नहीं है, जॉन डीवी का नहीं है। संरचनात्मक, संरचनावाद जो है ना वो चेतना का विज्ञान, वो विलियम वुंड और टिचनर का है।
विलियम वुंड और टिचनर का नाम आना चाहिए। तो ये युग्म सही नहीं है। शिक्षा मनोविज्ञान है, देखो शिक्षा मनोविज्ञान तो अनुप्रयुक्त भी है और अनुप्रयुक्त विज्ञान है, बिल्कुल सही है, यहाँ लिखा हुआ है तो सेकंड ऑप्शन है। मानक विज्ञान है, बिल्कुल नहीं है। विशुद्ध विज्ञान है, बिल्कुल नहीं है, ये तो अनुप्रयुक्त विज्ञान है। तो फिर विशुद्ध विज्ञान कौन है? आपका मनोविज्ञान ही विशुद्ध विज्ञान है। मनोविज्ञान में व्यवहारवाद का प्रतिपादन करने का श्रेय जाता है John B, John Broadus Watson को। शिक्षा मनोविज्ञान संबंधित है अधिगमकर्ता से, अधिगम प्रक्रिया से, अधिगम परिस्थितियों से, सभी से है। अधिगम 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 सबसे आ गया, यही शिक्षा मनोविज्ञान है। अधिगम करने वाला कौन, अधिगम की प्रक्रिया में जो अधिगम कर रहा है वो कैसे चल रहा है और उसकी कंडीशंस क्या बनी हुई है, ये सभी चीजें किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार, एक मिनट रुकिए, एक मिनट, ओके, किस मनोवैज्ञानिक के स्कूल के अनुसार शिक्षण प्रक्रिया के केंद्र में बालक होता है, सेंटर में बालक होता है? तो कहते हैं ना हम कि बालक ही स्वयं ज्ञान का निर्माण कर लेगा, तो वो कहलाता है निर्मितवाद या संरचनावाद। बालक ही ज्ञान की संरचना कर लेगा। तो अभी मैंने बताया था आपको कि संरचनावाद जो है ना वो किसका है, वो संरचनावाद, संरचनावाद। अच्छा एक मिनट रुको, ये यहाँ पे आपको लग रहा होगा यहाँ न गायब था, संरचनावाद, संरचनावाद जो है विलियम वुंड और टिचनर का है। तो संरचनावाद ही कहता है, निर्मितवाद ही कहता है कि बालक केंद्र में है, वही अपने ज्ञान का निर्माण स्वयं कर लेगा। और आज का अंतिम प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन शिक्षा शास्त्र की अवधारणा को वर्णित नहीं करता है? शिक्षण अधिगम में वैज्ञानिक ज्ञान की व्यवस्थित प्रयुक्ति होनी चाहिए, बिल्कुल है, ये तो कहता है, तभी तो शिक्षा शास्त्र बना है। अगर सिस्टमेटिक ढंग से अगर व्यवस्थित नहीं है और वैज्ञानिक ज्ञान नहीं है तो बेकार है। प्रैक्टिकल होना चाहिए, वैज्ञानिक तरीके से होना चाहिए, खोजी होना चाहिए, समस्या समाधान वाला होना चाहिए। शिक्षण एवं अधिगम का विज्ञान एवं कला है, ये थोड़ा सा यहाँ भाषा सही नहीं है। शिक्षण एवं अधिगम विज्ञान एवं कला है, बिल्कुल सही है। सामान्यकरण, सामान्यीकरण, सामान्यीकरण एवं सार प्राप्ति का व्यवस्थित विज्ञान है, ये नहीं है। सामान्यीकरण का तो मतलब होता है जनरल, जनरलाइजेशन कर देना। अब ऐसा तो नहीं है कि एक बालक का व्यवहार है, उस बालक के व्यवहार को हमने सभी बालकों पर अप्लाई कर दिया, उसको जो दवा दी, उसको जो शिक्षण करवाया, जिस तरीके से करवाया, वो सभी पर अप्लाई कर दें, हर बालक पर कर दें। सात अरब अगर पूरे विश्व में है तो उन सब पर अप्लाई कर दोगे, ऐसा नहीं है। मतलब आप उनका जनरलाइजेशन नहीं कर सकते। और सार प्राप्ति, जो आपने जो कंक्लूजन निकाला उसको व्यवस्थित विज्ञान कैसे कह सकते हैं आप? क्या कंक्लूजन है कि वो व्यवस्थित है, वो कभी ना कभी तो बदलेगा। इसका मतलब ये सही नहीं है, ये अवधारणा वर्णित नहीं कर पाता। छात्रों को, अध्यापकों को और तकनीकी संसाधनों को एक साथ लाने का प्रयास भी करता है शिक्षा शास्त्र। बिल्कुल सही है। तो शिक्षा शास्त्र क्या है? विज्ञान के साथ साथ कला भी है और इन टेक्निक्स को एजुकेशन में छात्र, शिक्षक, पाठ्यक्रम, सिलेबस, ये चीज़ चीज़ें हैं, इन सबको एक साथ लाता है। शिक्षण अधिगम में वैज्ञानिक ज्ञान की व्यवस्थित प्रयुक्ति भी करता है। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन असत्य होगा। तो दोस्तों ये आपका आज की क्लास जो रही वो आपको मनोविज्ञान से संबंधित ही रही। मनोविज्ञान का क्या परिचय है इससे संबंधित है। हालांकि इसमें प्रश्न 250 बनाए हुए हैं मैंने हर यूनिट के, तो आपको धीरे-धीरे वो मिलते रहेंगे, पर क्लासेस आपको पहले देखनी है, उसके बाद एमसीक्यूज करने हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।